अरे यार एक और IPO आ गया, चलो वीडियो बना, अरे स्टार्ट हो गया। जय हिंद। अब हो ही ये रहा है कि यार back to back back to back IPOs आ रहे हैं, इधर का उधर का, और as a I should say trader, investor, जो भी बोलो, हमारा कर्तव्य है कि भैया हम उस IPO को एनालिसिस करें कि क्या हम इसको लगाएं या नहीं लगाएं, और लगाएं तो कितने लॉट्स में लगाएं। मल्टीपल लॉट्स में लगाऊं तो हो सकता है यार अलॉटमेंट ना मिले, एच एन आई कैटेगरी में लगाऊं या मल्टीपल से रिटेल में लगाऊं, कितना ओवर सब्सक्रिप्शन होगा, कितना लिस्टिंग गेन होगा, बड़ा कंफ्यूजन है। कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आया है एक और IPO, premier energies करके कंपनी है और जो कि आजकल ट्रेंड में है। वो क्या ट्रेंड में? renewable energy, यानी कि सोलर, इनसे रिलेटेड इनका काम है। इंडिया सेकंड लार्जेस्ट के काम में है, सोलर सेल पैनल्स और इन सब में बनाती है। और सबसे बेस्ट पार्ट है क्लाइंट्स काफी बड़े हैं। तो एक चीज तो क्लियर है कि भाई अभी एज ऑफ now देख के तो अच्छा लग रहा है, बट बाकी बातें तो पत्ते खुलने के बाद पता चलेंगी कि भाई financials कैसे हैं, business model कैसा है, मार्जिन्स कैसे हैं, और उससे भी मोस्ट इंपॉर्टेंट बात कि भाई वैल्यूएशंस क्या लेकर आ रहे हो। Hi everyone, my name is Vibhor Varshney, I am a SEBI registered research analyst. आज आपको लेके चलूंगा Premier Energies IPO के डिटेल्ड एनालिसिस में। मेरा काम ना छुटपुट छुटपुट वाला नहीं है कि भैया ये gmp है, ये देख लो, लगाना है लगा लो, नहीं लगाना मत लगाओ, ये वो, मैं उनमें से काम नहीं करता। मैं डिटेल्ड वीडियो बनाता हूँ हर बार, और मेरा एक भरोसा ये रहता है कि भाई अगर मैं पांच लोगों को भी अपनी नॉलेज शेयर कर पा रहा हूँ तो I am blessed. चलो without wasting time deep dive करते हैं अपने एनालिसिस में। But yes, before moving ahead, अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, 250k हिट हुए, इनफैक्ट अब 260k हिट भी हो गए, तो मैंने यहां पर स्ट्रैटेजीज भी दी थी इंट्राडे एंड स्विंग, ये जाके देख लेना, और जैसे ही हमारे पास पॉसिबल हो पाएगा मैं इसका स्क्रीनर भी शेयर कर दूंगा। ओरिएंटेक के एनालिसिस भी डाले थे, इंटर आर्क के भी एनालिसिस डाले थे, ये भी मैंने यहां पर दिया था मल्टी बैगर स्टॉक, और अभी तक 20% रिटर्न्स दे चुका है एक वीक के अंदर। प्लस फिर उसके बाद हम लोगों ने ये अगस्त के स्टॉक्स देखे थे, क्या बढ़िया मूव आया था। अगस्त के स्टॉक्स की अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए, ये अगस्त के स्टॉक्स की परफॉर्मेंस है। प्राज इंडस्ट्रीज ने दिए 2% gains, Khaitan flat to 1% minus, RML 41%, Max 10% plus, ICI 1.5% plus, overall 11% के गेन्स बने थे एक हफ्ते के अंदर। इस टाइप के अब सितंबर आने ही वाला है, सितंबर में भी एक आधा वीडियो अपलोड कर दूंगा। बट चलो अब एनालिसिस में डीप डाइव करते हैं। यहां पर IPO टेबल की बात करी जाए तो यहां पर इंटरार्क हो गया, ओरिएंट हो गया, अब आया है Premier Energies और ECOS, इकोस हॉस्पिटैलिटी एंड मोबिलिटी का है, देखेंगे। बट ये देखो सत्ताईस उनतीस, अट्ठाईस तीस, तो ये दोनों क्लैश होने वाले हैं। इसका पैसा इसके लिए 99% यूजफुल नहीं होने वाला, 99% यूजफुल नहीं होगा इसका पैसा।
अगर मैं बात करूं इंटरआर्क की, तो इंटरआर्क में मैंने यहां पर बोला था देखो 50 टाइम्स ओवर सब्सक्राइब होगा जब IPO ओपन भी नहीं हुआ था, कितना हुआ 93 टाइम्स ओवर सब्सक्राइब हुआ। फिर ओरिएंटेक में भी मैंने बोला था कि भाई 100 टाइम्स ओवर सब्सक्राइब होगा, आप बेफिक्र रहो, क्योंकि हमने business model और पूरे IPO का ना कच्चा चिट्ठा खोल के बताया था। और यहां पर भी देखा जाए तो ओरिएंटेक कितना सब्सक्राइब हुआ जरा देखें, तो ये जनाब हुए 154 टाइम्स ओवर सब्सक्राइब। दोनों एनालिसिस अभी तक तो हमारे ठीक बैठे, इसको हटाते हैं, इसको हटाते हैं, इसको हटाते हैं और इसको हटाते हैं। बात करते हैं Premier Energies की। इनकॉर्पोरेटेड इन अप्रैल 1995, उनतीस साल पुरानी कंपनी है। Premier Energies Limited manufactures integrated solar cell and solar panel, ठीक है। The company's product portfolio includes cell, solar module, monofacial modules, bifacial modules, EPC solution and OEM solutions वगैरह। मतलब ये क्या करते हैं, सोलर सेल वगैरह बनाते हैं और ऑब्वियसली बात है सोलर सेल जो इनके कॉर्पोरेट क्लाइंट्स वगैरह भी बाय करते होंगे, ये खुद मैन्युफैक्चर है और आगे उसको प्रोडक्ट करते हैं, मार्केटिंग करते हैं, सेल करते हैं, ठीक है। 5 मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स हैं और सब इनकी हैदराबाद में ही काम है, ठीक है। Next part, the clients of the company include NTPC, ओहो, टाटा पावर, पैनासोनिक, फिर उसके बाद आ गया Shakti pumps, first energy, blue pine energies, ये वो हटेक सोलर, माधव इंफ्रा प्रोजेक्ट्स, सब बड़े-बड़े क्लाइंट्स इनके कॉर्पोरेट क्लाइंट्स नजर आ रहे हैं। अब कॉर्पोरेट क्लाइंट्स होने के दो फायदे हैं और I should say एक फायदा एक नुकसान है। एक फायदा क्या है कि आपकी जो ऑर्डर बुक होगी, अभी देखेंगे इनकी ऑर्डर बुक क्या है, तो आपकी जो ऑर्डर बुक होगी वो हमेशा स्ट्रांग रहने वाली है, भरी रहेगी। क्यों? क्योंकि अगर टाटा पावर को आपका माल पसंद आ रहा है तो टाटा पावर वापस आएगा, फिर दोबारा वापस आएगा, आपसे लेगा आगे बेचेगा, आपसे लेगा आगे बेचेगा। बट दूसरी एक अच्छी बात क्या रहेगी कि पेमेंट्स में प्रॉब्लम नहीं आएगी। टाटा पावर के पास जाओ, भैया ये माल आपको सप्लाई करा था, पेमेंट दे दो, फिर साइकिल घूमती रहेगी। बट एक ड्रॉबैक ये है कि आप ज्यादा महंगे मार्जिन पर माल नहीं बेच सकते। टाटा पावर बोलेगा भाई देख इतने पर बेचना है तो बोल, वरना मैं खुद अपनी फैक्ट्री खोल लेता हूं, मेरे पास बहुत सारा पैसा है। एनटीपीसी यानी कि गवर्नमेंट ये बोले कि भैया देख इतने पर माल बेचना है तो बोल, वरना मैं गवर्नमेंट को, मोदी जी को फोन करती हूं और कल ही फैक्ट्री लगवा देती हूं। तो ये एक थोड़ा सा ड्रॉबैक रहता है बस। चलो ऑर्डर बुक की बात करें तो एक काम करते हैं, ऑर्डर बुक ही देख लेते हैं। As of July 31st 2024, the company had an order book of 59,000 million. बाप रे, 59,000 मिलियन, पता है कितना हुआ? ऑलमोस्ट 6000 करोड़ रुपए की ऑर्डर बुक अभी तक है, ऑलरेडी खड़ी हुई है पोजीशन, यानी कि जिन्होंने माल डिलीवर नहीं करा इनके पास ऑर्डर ऑलरेडी है, कैपेसिटी नहीं होगी उतनी।
This total included 16,000 million for non-DCR solar modules, 22,000 million for DCR solar modules, 18,000 for solar cells and 2,100 for EPC projects वगैरह के लिए ऑलरेडी है, ठीक है। Next, the company has exported its product to US, Hong Kong, South Africa, Bangladesh. Bangladesh अभी यहाँ पर पंगा हुआ था, Norway, Nepal, France, Malaysia, Canada, Sri Lanka, Germany, अरे सभी बोल दो ना, ऑल ओवर द वर्ल्ड लिख दो यार, यहाँ पर ये लिख दो, सारे कॉन्टिनेंट वगैरह में जाते हैं, simple. The company had 1447 employees और कॉन्ट्रैक्ट लेबर्स। ये परमानेंट एम्प्लॉइज हैं, ये कॉन्ट्रैक्ट लेबर्स हैं, मा-, जब जरूरत पड़ती है बुला लेते हैं, जब जरूरत पड़ती है हटा देते हैं, ये वो वाले हैं, ये परमानेंट वाले हैं। एज ऑफ नाउ बात करूं तो एज ऑफ नाउ तो अच्छा ही लग रहा है। क्यों? जैसा हम लोगों ने ऑर्डर बुक देखी, 6000 करोड़ की ऑर्डर बुक है, कॉर्पोरेट क्लाइंट्स हैं, और उससे भी सबसे बड़ी बात सेक्टर एक अच्छा खासा नजर आ रहा है, और सबसे बड़ी बात माल हर जगह जा रहा है, ये नहीं कि सिर्फ इंडिया में जा रहा है। ये बोल रहे हैं भैया बहुत फैला हुआ बिजनेस है हमारा। इंपॉर्टेंट डेट्स की तरफ जरा नजर मारते हैं। हम्म, हम्म। IPO ओपन होगा 27 तारीख को, 29 यानी 3 दिन IPO रहने वाला है। फिर उसके बाद अलॉटमेंट आएगी 30 तारीख को, फिर उसके बाद दोबारा सैटरडे संडे आ गया तो सितंबर में पता चलेगा 2 सितंबर को कि किस किस को मिला, किस किस को नहीं मिला। शेयर्स वापस आएंगे और लिस्टिंग होगी 3 सितंबर को, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट, भैया प्राइस बताओ किस प्राइस पे ला रहे हो। एक रुपए फेस वैल्यू है, ऑलरेडी प्री स्प्लिट है, price band रखा है 427 से 450 रुपए। हमें अप्लाई करना है इस वाले पर। कभी भी आपको 427, 428, 429, फिर उसके बाद 449, 448 नहीं अप्लाई करना है। ये मतलब ये, ये बात हमेशा याद रखिए। 33 शेयर्स का एक डब्बा बना दिया, लॉट बना दिया। अब इंपॉर्टेंट बात, कंपनी कह रही है कि मुझे 2830 करोड़ रुपए का मैं IPO लेकर आ रही हूं, बट सिर्फ 45% जो है वो 1290 ये इसमें ही जाने वाला है, कंपनी के पास फ्रेश इशू है, बाकी जाएगा ऑफर फॉर सेल पे। अब ये चीज मैंने पहले भी समझाई है, दोबारा से समझा देते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। 2830 वाले पार्ट से लेकर कंपनी ने कहा कि मेरे को बिजनेस करना है, तो बिजनेस करने के लिए मुझे चाहिए क्या, फंड्स। फंड्स के दो ऑप्शन है। पहला, या तो मैं किसी को प्रॉफिट में भागीदार बना लूं या मैं किसी से लोन ले लूं। अब लोन ले लिया यानी कि इसको बोलते हैं डेट। डेट बोलो, लोन बोलो। इसमें प्रॉब्लम क्या है कि इसमें आपको इंटरेस्ट देना ही पड़ेगा, हर मंथ में जा रहा है, हर क्वार्टर में जा रहा है, जैसे भी आपके टर्म्स वगैरह फिक्स हुई है, यानी कि फिक्स्ड इंटरेस्ट जाएगा ही जाएगा। प्रॉफिट में हो नहीं हो, लॉस में हो, सेल्स हो रही है नहीं हो रही है, माल बिक रहा है नहीं बिक रहा, पैसे पीछे से आ रहे हैं नहीं आ रहे, ये बोलता है हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, हमें हमारे पैसे दे दो। दूसरा ऑप्शन हो गया आपका इक्विटी, यानी कि प्रॉफिट में भागीदार बनाना, प्रॉफिट में भागीदार बनाना। अब यहां पर दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन प्राइवेट प्लेसमेंट।
प्राइवेट प्लेसमेंट मतलब कि आप शार्क टैंक में देख सकते हो कि शार्क टैंक में गए, मुझे अपनी कंपनी का एक परसेंट देना है बीस लाख के बदले, राइट। तो उन्होंने वैल्यूएशन लगाई जैसे बीस करोड़ फॉर एग्जांपल, ये वो वहां पर स्टॉक यानी कि कंपनी स्टॉक एक्सचेंज पे एनएसई बीएसई पर लिस्ट नहीं होती है। दूसरा हो गया स्टॉक एक्सचेंज, जैसे कि ये IPO लेकर आ गए, इन्होंने कहा कि हम IPO लाएंगे, पैसा रेस करेंगे। अब इन्होंने कहा कि भैया हमें उनतीस सौ अट्ठाईस सौ करोड़ रुपए चाहिए, जिसमें से सिर्फ 45% जो है, ये 45% जो है वो कंपनी के खाते में जाने वाला है। क्यों? क्योंकि ये फ्रेश इशू है। बाकी 55% जो है जिसके पास ऑलरेडी माल पड़ा हुआ है, जिसके पास ऑलरेडी माल पड़ा हुआ है, प्रमोटर हो सकता है, F I I, D I I, angel investor हो गया या कैपिटल वेंचर लिस्ट वगैरह हो गए, जिनके पास ऑलरेडी माल पड़ा हुआ है वो अपना माल काट रहे हैं। जो रेशियो थोड़ा सा मुझे डिसबैलेंस लगा, मैं चाहता सिक्सटी फोर्टी होता, सेवेंटी थर्टी होता, चलो बस टू बस फिफ्टी फिफ्टी होता, यहां पर फिफ्टी फाइव फोर्टी फाइव है, इसकी फोटो ले लेना। क्यूआईबी आपको दे रहे हैं पचास परसेंट, रिटेल वालों को दे रहे हैं भैया थर्टी फाइव परसेंट तक तो मिलेगा ही मिलेगा, और क्यूआईबी एच एन आई को मिलेगा पंद्रह, तो हम लगाने वाले हैं इस कैटेगरी में क्योंकि इसमें कोटा ज्यादा है। एक एक लॉट बताइए कितने का है। रिटेल वाला कहता है भैया एक लॉट है आपका फोर्टीन थाउजेंड एट फिफ्टी का और दो लाख से नीचे एप्लीकेशन है तो आप तेरह लॉट में लगा पाओगे, दो लाख से ऊपर एप्लीकेशन जाएगी तो automatically system H N I category को फिल कर लेगा। ठीक है, प्रमोटर्स के पास आ जाते हैं जरा, तो सालूजा जी के पास अभी है ऑलरेडी सेवेंटी थ्री परसेंट के आसपास, प्रमोटर सिर्फ छह परसेंट ही डाइल्यूट होने के बाद भी सिक्सटी सिक्स रहेगा, which is a five star. इसको मिलेंगे फाइव स्टार रेटिंग अच्छी मिलेगी इस चीज पर। अब आते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑर्डर बुक तो देख ली, बचा कितना रहे हो जरा वो बता दो। Alright, hmm full year, full year, full year, और ये है सिर्फ एक क्वार्टर का, तो मैं इसको मल्टीप्लाई बाय फोर करूंगा बनाने के लिए इक्विवेलेंट, एक, एक बनाने के लिए अप्रॉक्स, अप्रॉक्सीमेटली। एसेट्स तेरह सौ करोड़ के एसेट्स थे, इक्कीस सौ करोड़ फिफ्टी परसेंट जंप आया, फिर उसके बाद अनदर फिफ्टी परसेंट जंप पैंतीस सौ करोड़, और अभी सैंतीस सौ करोड़ है। एक क्वार्टर में भी दो सौ करोड़ के आसपास एसेट ऐड कर दिए, that's a very good growth. Revenue सैंतीस सौ करोड़ का रेवेन्यू था, फिर उसके बाद ड्रॉप हो गया, सडन ड्रॉप, ये देख रहे हो पूरा टाइम। यहां पर यह भी नहीं बोल सकते भैया कोविड था, ये था, वो था, सीधा सडन ड्रॉप चौदह सौ करोड़ की सेल्स, सेल्स ने वापस पिकअप करा इकतीस सौ करोड़ और अभी है सोलह सौ करोड़, बट एक क्वार्टर में है, मल्टीप्लाई बाय फोर करोगे तो सिक्सटी फोर हंड्रेड करोड़, सिक्सटी फाइव हंड्रेड करोड़ के आसपास आ गई। प्रॉफिट कितना बना रहे हो वो बताओ बाबू।
सैंतीस सौ करोड़ की सेल्स पे चौदह करोड़ का लॉस, मिनिमल लॉस है। चौदह सौ करोड़ पे वन परसेंट लॉस, तेरह सौ, चलो फिर भी अब आ गए प्रॉफिट में। अब ये कहते हैं भैया चलो अब हम प्रॉफिट में आ गए, तो यहां पर आठ परसेंट के आसपास मार्जिन बन गया। फिर उसके बाद सोलह सौ करोड़ की सेल्स थी, उन्नीस सौ करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था, तो यहां पे ग्यारह परसेंट, दस ग्यारह परसेंट के आसपास का मार्जिन बन गया। प्रॉफिट में आए, मार्जिन भी बढ़ा, ये अच्छी चीज है। रिजर्व्स दो सौ करोड़ के रिजर्व्स, दो सौ चौवालीस, चार सौ पचपन और रिजर्व्स हो गए नेगेटिव, मतलब चार सौ पचपन से दो सौ पचपन हो गए, दो सौ करोड़ के रिजर्व्स ड्रॉप हो गए, जबकि हमने देखा एसेट्स बढ़े थे उधर, एसेट्स वाली साइड। बोरोइंग्स तो चार सौ, सात सौ, चौदह सौ, बारह सौ, तो इन्होंने अपने रिजर्व से निकालकर ये जो डेट का पार्ट था ये कम कर दिया। ये अच्छी चीज है, ये अच्छी चीज करी। पहले आप इंटरेस्ट पे कर रहे थे चौदह सौ करोड़ पे, अब आप इंटरेस्ट पे करोगे बारह सौ करोड़ पे, यही प्रॉफिट में रिफ्लेक्ट कर रहा है, बहुत अच्छी बात है। कुछ इंपॉर्टेंट रेशियोज देखिए जरा। रिटर्न ऑन इक्विटी फोर्टी थ्री परसेंट बढ़िया है, return on capital employed पच्चीस because of debt, debt थोड़ा सा ज्यादा है, समझ आता है क्योंकि भाई क्या है, जब ये इतना प्रोडक्शन करना चाह रहे हैं तो इनको क्या चाहिए, इनको बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स वगैरह के लिए पैसा चाहिए, फंड्स चाहिए, जो इन्होंने लोन के फॉर्म में उठाया है। प्राइस टू बुक वैल्यू थर्टी थोड़ा नहीं, थोड़ा ज्यादा हाई है, हाई है। पैट मार्जिन सात आठ परसेंट के आसपास ही नजर आ रहा है, ठीक है। अब बताओ भैया पैसा किस लिए उठा रहे हो, क्या डेट कम करोगे या नहीं करोगे? Investment in the subsidiary Premier Energies Global Environment Private Limited for a part financing of the establishment of a four gigawatt solar PV TOC cell, ये वो solar TO manufacturing in Hyderabad वगैरह एंड जनरल कॉर्पोरेट। मतलब अभी भी बोल रहे हैं कि हम डेट कम नहीं करेंगे। price band रखा है यहाँ पे चार सौ पचास रुपए पर शेयर के हिसाब से, अट्ठाईस सौ करोड़ रुपए कंपनी रेज करना चाह रही है। ये हो गया ओवर सब्सक्रिप्शन, ये हो गया लिस्टिंग गेन। नंबर वन प्रोस, क्रक्स कर देता हूं वापस से। प्रोस नंबर वन, सेक्टर अच्छा है, समझ आ रहा है, कॉर्पोरेट क्लाइंट्स हैं, ऑर्डर बुक अच्छी भरी हुई है, प्रमोटर होल्डिंग उसके बाद भी सिक्सटी सिक्स परसेंट है। अब नेगेटिव की बात करूं तो थोड़ा बहुत लॉस था, सेल्स में एकदम से डिप ले लिया, कहां तीन हजार करोड़ की थी, कहां सीधा डिप लेके चौदह सौ करोड़ हो गई। मे बी हो सकता है कि उस साल में कोई बड़ा प्रोजेक्ट ना मिला हो या पहले के प्रोजेक्ट्स वगैरह पूरे हो गए हो। चलो अब आते हैं डेफिनेटली, क्योंकि सेक्टर देखना है तो सेक्टर के लिए अप्लाई डेफिनेटली करने वाले हैं, तो पहला वर्डिक्ट रहेगा अप्लाई नंबर वन। अब क्योंकि ओवर सब्सक्रिप्शन की बात करूं तो एक ओवर सब्सक्रिप्शन उस दूसरे IPO से, ई कॉस्ट से डेफिनेटली ओवरलैप होने वाला है और ऑलरेडी अट्ठाईस सौ करोड़ रुपए रेस कर रहे हो, तो मेरे हिसाब से यहां पे तुमको सिक्सटी टाइम्स के हिसाब से, आपको सिक्सटी टाइम्स के हिसाब से ओवर सब्सक्रिप्शन मिलेगा, इनफैक्ट उससे ज्यादा ही मिलने वाला है क्योंकि IPO अच्छा है। अब बात करता हूं लिस्टिंग गेन के हिसाब से, मेरे हिसाब से यहां पर फिफ्टी 52, क्योंकि कंपनी लॉस से प्रॉफिट में और धीरे-धीरे मार्जिन बढ़ा रही है। सबसे बड़ी बेट जो होने वाली है वो इसकी ऑर्डर बुक पे होने वाली है। क्यों? कंपनी की सेल ही अभी 3000 करोड़ है और अभी से कंपनी के पास 6000 करोड़ के ऑर्डर पड़े हुए हैं। तो जब ये आगे ऑर्डर फिल करेंगे तो आगे क्वार्टर रिजल्ट अच्छे आने वाले हैं। तो मेरे हिसाब से 50 टू 70% लिस्टिंग गेन हो सकते हैं। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट अभी खत्म नहीं हुआ, रुको रुको रुको। नंबर वन, क्योंकि 60 टाइम्स ओवर सब्सक्राइब होगा तो डेफिनेटली अगर मैं एच एन आई कैटेगरी में लगाता हूं तो मुझे एक आधा लॉट में कुछ नहीं होगा, वन टाइम में कुछ नहीं होगा। एच एन आई कैटेगरी में प्रो राटा बेसिस पे ही जाता है, राइट। आप लगा दो कि 10 लॉट लगा देता हूं, 14 लॉट लगा देता हूं, कुछ भी नहीं वहां पर मिलने वाला। अब आते हैं उस पर, इसलिए मैं रिटेल कैटेगरी में अप्लाई करूंगा। और ऐसा नहीं कि 5 लॉट लगा दिए, 7 लॉट लगा दिए, ना, जैसा मैंने लास्ट टाइम भी बताया था, एक एक लॉट लगाना है, दो दो लॉट लगाने हैं ज्यादा से ज्यादा, बट वो मल्टीपल, मल्टीपल डीमैट अकाउंट से, मम्मी के अकाउंट से, पापा के अकाउंट से, कुत्ते के अकाउंट से, लास्ट टाइम तो हमने ऊँट भी पाला था, ऊँट के अकाउंट से भी लगाओ, जिसके अकाउंट से मिले, दोस्त के, ड्राइवर के, इसके उसके, सबके अकाउंट से बिंदास लगाओ। प्लस लास्ट टाइम एक और रिक्वेस्ट आई थी कि भाई क्या आप ये भी बताया करिए कि हमें किसको लिस्टिंग गेन पर बेचना है, शॉर्ट टर्म पे बेचना है, लॉन्ग टर्म पे बेचना है। चलो वो भी पार्ट आज से हर IPO में ऐड कर देते हैं। आप लोगों का हुक्म सर आंखों पर। नंबर वन, जो लिस्टिंग गेन वाले हैं भैया 40-50% लो, 4-5 दिन 7 दिन में आपका पैसे में जो भी हुआ, सत 25 दिन में पैसा डबल निकल जाओ। जो लोग होल्ड करना चाहते हैं क्योंकि सेक्टर अच्छा है, ऑर्डर बुक अच्छी है, तो मत बेचना, आगे के लिए बिंदास होल्ड करना। मैं बोलता हूं कि अगर 450 का एक साल में यहां पर ऑलरेडी 70% है, अगर मान लो खुलने के बाद थोड़ा बहुत और ऊपर गया, क्यों? क्योंकि म्यूचुअल फंड्स लेने आएंगे तो एक साल में डबल भी हो गया तो भी क्या है, तो लॉन्ग टर्म के लिए डेफिनेटली रख सकते हो। ये थे Premier Energies के डिटेल्ड एनालिसिस। वीडियो पसंद आया हो share with your friends, like and subscribe. Thank you for watching the video. Lots of love.